अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? Welcome to my channel lifestyle with Jia. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ चिकन ब्रेड रोल की रेसिपी। तो सबसे पहले हम डोज तैयार करते हैं। यहाँ पे मैंने दो कप बड़ा मैदा जो था ना, मैदे का <laughs> दो कप बड़े वाले जो हैं वो मैदे के मैंने छान लिए थे। और इसमें मैं एक, एक बड़ा चम्मच खाने का भर के जो है ना वो ईस्ट का शामिल करूँगी। ये देखें, एक चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा होती है, बस मैंने एक चम्मच ही इसमें डाल दिया, थोड़ी सी बची है। ये वेस्ट पार्ट जाता है, ये बाद में यूज़ नहीं होता। तो चलें जी, ड्राई इंग्रेडिएंट्स इसमें ऐड करते हैं। और उसके बाद इसमें शामिल करेंगे जी एक छोटा सा चम्मच जो है ना, चाय वाला चम्मच होता है, उसको चीनी का ऐड करेंगे। और एक छोटा चम्मच ही फुल भर के नहीं, थोड़ा सा कम हम नमक का ऐड करेंगे इसमें, ठीक है। बाकी अभी इस इन सबको मिक्स कर लेंगे, अच्छे से हिला लेंगे हम इनको, ताकि सारे जो है ना मसाले एक जैसे हो जाएं। चलें जी, मिक्स करें। अब हम इसको गूंदेंगे, ठीक है। इसमें ऑयल शामिल करेंगे और ऑयल तकरीबन मैंने दो बड़े खाने के चम्मच भर के इसमें ऐड किए हैं, देख सकते हैं आप। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप थोड़ा बहुत ऑयल और भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ऑयल को मिक्स मिक्स करेंगे। उसके बाद ही हम इसको गूंदेंगे दूध के साथ। अगर तो दूध फ्रिज में पड़ा है उसको बाहर निकाल के रख लें, क्योंकि ठंडे दूध से नहीं इसको गूंदना, इसको नॉर्मल टेम्परेचर वाला जो दूध होता है उसके साथ इसको गूंदना है। तो तकरीबन आधा कप दूध इसमें ऐड करना है। अगर ज़रूरत पड़े तो पानी भी इसमें लगा सकते हैं, वरना मैंने तो इसको सारा दूध के साथ ही गूंदा था। इससे क्या होता है, डो जो है ना बड़ी सॉफ्ट सी हो जाती है और वो हार्ड नहीं होती है, बड़ी सॉफ्ट हो जाती है। इसलिए मैं इसको दूध के साथ ही गूंदती हूँ। ना ज़्यादा इसको आपने पतला गूंदना है, ना ज़्यादा इसको हार्ड गूंदना है, ठीक है। इस चम्मच को छोड़ें, हाथों की मदद से इसको करना पड़ेगा। हाथों की मदद से हम इसको अच्छे से गूंद लेते हैं। थोड़ा थोड़ा दूध डाले जाएंगे और इसको हम गूंदते जाएंगे।
इसको कवर करके रख लेंगे। अब किसी रैपर शीट में कवर कर लें या इसको किसी ढक्कन में कवर करके रख लें। अब हम इसकी फिलिंग तैयार करेंगे। सबसे पहले प्याज कटिंग कर लेने हैं। दो तीन चम्मच ऑयल के में हमने प्याज़ों का कलर जो है ना वो थोड़ा सा चेंज करना है, डार्क नहीं करना, चेंज करना है कलर। जैसे ही कलर चेंज होगा हम इसमें तीन चार चम्मच मैदे के शामिल करेंगे। यहाँ पे मैंने तकरीबन दो तीन चम्मच थे हल्के हल्के से भर के मैदे के ऐड किए हैं। अब मैदे को हम दो से तीन मिनट के लिए भुनाई करेंगे इसमें। ये देखें जी, जैसे ही ये हल्का सी भुनाई हो जाएगी ऑयल में प्याज के साथ, तो साथ ही हम इसमें दूध ऐड कर देंगे। दूध भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, एक कप, डेढ़ कप, आधा कप, जितनी आपको ज़रूरत पड़ेगी आपने उतना दूध ऐड करके इसको साथ ही हिला देना ताकि गुठलियाँ ना बने। अच्छे से हिलाते जाना है, हिलाते जाना है, हिलाते जाना है। और यहाँ पे हिलाने का ही काम है। आँच जो है वो थोड़ा सा लो रखनी है, हाई नहीं रखनी है, क्योंकि बहुत जल्दी से ये थिक हो जाएगा अगर आँच जो है वो हाई होगी, ठीक है। उसके बाद जी हम इसमें नमक का ऐड करेंगे और इसमें जाएगी कुटी हुई लाल मिर्च जाएगी, वो तकरीबन one and half teaspoon add करेंगे। जी अगर आप स्पाइसी खाना चाहते हैं स्पाइसी भी ऐड कर सकते हैं। बाद में थोड़ी सी मैंने इसमें काली मिर्च पिसी हुई भी ऐड की थी लास्ट में। तो ये देखें जी, मैंने तकरीबन दो टी स्पून टू टी स्पून इसमें जो है ना वो कुटी हुई लाल मिर्च ऐड किया है। और इसको मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स करना है, बिल्कुल लो फ्लेम है यहाँ पे। और जैसे ये मिक्स हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे तकरीबन one and half teaspoon oregano के लीव्स। तो पिसे हुए नहीं, लीव्स ऐड करने हैं, पिसे हुए का और टेस्ट आता है, लीव्स का और टेस्ट आता है। तो यहाँ पे जी मैंने पिसे हुए ऑरिगेनो भी ऐड कर दिए हैं। अब ये चिकन है, इसको सिंपल नमक डाल के बॉईल करके इस तरह से आपने छोटे छोटे इसके रेशे कर लेने हैं, वो ऐड करेंगे। चिकन ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है, सारा मिक्सचर जो है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और बिल्कुल यहाँ पे ब्लैक पेपर आप देख सकते हैं, छोड़ थोड़ी सी मैंने एक पिंच डाली है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना और बिल्कुल लो फ्लेम में इसको ना तीन से चार मिनट के लिए पकाना है। उसके बाद अब हम आटा ले लेते हैं। हमारा मैं तकरीबन पाँच से छः घंटे इसको रखा है डो को, तो बिल्कुल राइज़ हो गई थी डो। अब इसको रोल कैसे तैयार करना है ये देख सकते हैं आप। गोल सा पेड़ा ले लेना, बिल्कुल पतली रोटी आपने बेलनी है, बिल्कुल पतली, क्योंकि ये फूल जाती है। तो इस तरह से आपने फिलिंग तैयार कर लेनी है, ठीक है, रोल बना लेना है। अब यहाँ पे इसके ऊपर लगा रही हूँ मैं अंडे की जर्दी, बिल्कुल जर्दी लगानी है, सफ़ेदी को आपने साइड पे कर देना है। यहाँ पे आप वाइट तिल लगा सकते हैं और कलौंजी लगा सकते हैं। वाइट तिल अवेलेबल नहीं थे, मैंने सिर्फ कलौंजी लगाई है और पैन में हल्का सा ऑयल डाल के इसको रख के मैंने दोनों तरफ से सेक लिया। बिल्कुल लो फ्लेम पे आपने इसको पकाना है, ठीक है, ताकि अच्छे से पक जाए और दोनों तरफ इसका कलर आ जाए। तो देख सकते हैं जी हमारे Chicken Bread Roll तैयार हैं, बहुत मज़ेदार बने थे, बहुत टेस्टी बनते हैं। गरम गरम सर्व करें इसको, बाद में ओवन में गरम करके भी आप खा सकते हैं, इसको फ्रिज में रख के बना दें और बाद में जैसे ही किसी गेस्ट को खिलाने हैं या ख़ुद खाने हैं तो आप इसको ओवन में, माइक्रोवेव में सिंपल ही थोड़ा सा गर्म करें और सर्व कर लें। बहुत ही मज़े की रेसिपी है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो अच्छी लगी होगी आपको। मेक श्योर वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।